कि हलो व्यूवर्स आज मनाने वाले हैं क्रिस्पी बिंडी बहुत ही टेस्टी बनती है और जब भी आप बिंडी को वास करें वास करने के बाद इसको अच्छे से ड्राय कर ले उसमें को भी वाटर ना रहे तब याप इसको कट करें अधरवाइस इसमें अगर एक्षिस हाफ टेवरिस्पून एक यूज किया है और इसको अच्छे से ब्राउन करना है और जो लोग गारलिक नहीं काते है या नहीं काते वो इसकिप कर सकते हैं और यहां पर मैंने गारलिक ही आगलिक मैं थोड़ा जादा लिया है और यहां पर करीब मैंने 250 ग्रेंस बिंडी ली ह और चिरिया ब्राउन गासने के तने अधे दिखेंगी पीड़ाने Smash ब्राउन करना एक दम हाई करना के दिखेंगे और नुनिवी एक दम से जी परिएक परिए, प्राउन जीड़ाउनेता सच्थिए अच्छे से हमारा जो अनियन ब्राउन हो गया है अब हम इसमें बिंडी एड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और हम इसको अभी थोड़ा साल्ट डाल के और इसको कवर करके रख देंगे पांच मिनिट के लिए बीच में आप एक बार या दो बार चेक कर सकते हैं यह देखिये मैं इसको कवर करके रख दिया है और बीचके मैंने इक दुबार और इसको चला लीदा था इससे बिंडी बहुत जल्दी पक जाती है यह देखिए मैंने इसको ऐसे चेक भी कर दिया कि यह हो गई और फिर हाइफ रेम पर मैं इसको थोड़ा और अच्छे से बूल लोंगी और फिर इस पर मसाले अट करेंगे हम विद्ध के दो मिनिट के लिए इसको अच्छे से बूलना है यह देखिए ऐहां पर मसाल्य आट करेंगे मैं पर अल्यसा टेल्मिल्ए पाउडर फ़्टा सा चिली फ़िक्स तो लेता सब πर गर्दिक्स थोड़ा सा अममचोर पाउड़र और हगो यह त्थोड़ा सा कॉरियन्डोर पर इससे सका अच्छे से कर रहेंगे यहां पे साब हाफ आफ टेबल स्पून लिया मैंने क्योंकि यह 250 ग्रैम्स बिंडी थी बिंडी के अकॉर्डिंग यह मसाले लेंगे और यह देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया मसालो को भी 2 मिनिटी बूनेंगे और यह हमारी क्रिस्पी बिंडी रेडी है और बह